हाय स्टूडेंट्स, जैसा कि स्टूडेंट्स के बीच में कंफ्यूजन चल रहा था कि मई ट्वेंटी की जो एग्ज़ाम ड्यू है वो जुलाई अगस्त में होगी या इसको पोस्टपोन किया जाएगा, इसके लिए ICAI ने एक बीच का रास्ता निकाला है और वो है opt out scheme. यानी इन्होंने जो स्कीम दी है उसने दोनों तरीके के स्टूडेंट्स का ध्यान रखा है कि जो वे एग्ज़ाम देने के लिए प्रिपेयर्ड है और मई की एग्ज़ाम ये जून जुलाई में जुलाई अगस्त में अपेयर हो सकते हैं, उनके लिए भी ध्यान रखा है। और जो स्टूडेंट ये एग्ज़ाम देने के लिए रेडी नहीं है किसी वजह से, चाहे ये कोरोना की वजह से या और किसी वजह से हो, तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए इन्होंने opt out scheme announce की है। तो इस opt out scheme में क्या प्रोविज़न है, तो इसको हम देखें तो स्टूडेंट्स को ये चॉइस दिया हुआ है कि जो स्टूडेंट मई ट्वेंटी का एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर चुके हैं, ऐसे स्टूडेंट्स के पास में चॉइस है कि वो चाहे तो अपना एग्ज़ाम जुलाई अगस्त में जो होने वाला है इसको नहीं देकर वो नवंबर में अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके लिए जो विंडो आएगी जो सेवनटीन से चालू होने वाली है, उसमें वो not out not opt out scheme choose कर सकते हैं। और उस केस में क्या होगा कि इन्होंने जो फीस डिपॉजिट कराई है अभी मई ट्वेंटी की, ये फीस भी नवंबर में शिफ्ट हो जाएगी। और अगर कोई एग्जम्पशन उनका पास अवेलेबल है, एग्जम्पशन किसी सब्जेक्ट में अवेलेबल है, तो वो भी नवंबर में शिफ्ट हो जाएगा। यानी इस अटैम्प्ट को काउंट नहीं माना जाएगा। institute ये मान के चलेगी कि ये अटैम्प्ट हुआ ही नहीं था, इस अटैम्प्ट में एग्जाम हुई नहीं थी, ये मानते हुए फीस भी आगे शिफ्ट हो जाएगी और एग्जाम्पशन भी आगे शिफ्ट हो जाएगी। लेकिन जो स्टूडेंट चाहते हैं कि हम इस एग्ज़ाम को दें, उन स्टूडेंट्स को जो ये opt out scheme है वो चूज नहीं करनी, तो ऐसे केस में वो इन स्टूडेंट्स की जो एग्ज़ाम है वो जुलाई अगस्त में एग्ज़ाम है वो उनकी हो जाएगी। लेकिन ऐसे केस में ICAI ने कहा है कि जो स्टूडेंट एग्ज़ाम में दे रहे हैं उनको भी उन्होंने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है कि जो जून ये मई ट्वेंटी का एग्ज़ाम देना चाहते हैं कि ऐसे स्टूडेंट्स जहाँ पे सेंटर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो गवर्नमेंट गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली जहाँ जिन सेंटर्स पे एग्ज़ाम हो सकती है, ऐसे सेंटर्स पे तो एग्ज़ाम हो जाएगी। तो एग्ज़ाम होने का मतलब है कि जो फीस है वो भी कम कंज्यूम मान ली जाएगी और जो एग्जाम्पशन उनके पास कोई अवेलेबल है वो भी कंज्यूम मान ली जाएगी। यानी इन्होंने मई ट्वेंटी का जो एग्जाम्पशन ले लिया या मई ट्वेंटी का एग्ज़ाम दे दी तो वो उनकी एग्जाम्पशन काउंट में आ जाएगी और उस अटैम्प्ट को एपेड अटैम्प्ट मान लिया जाएगा।
लेकिन इन्होंने और कहा है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में हम रिव्यू करेंगे और रिव्यू करके ये देखेंगे कि सिचुएशन क्या चल रही है, किसी पर्टिकुलर सेंटर में एग्ज़ाम होने लायक नहीं है और मान लो किसी पर्टिकुलर सेंटर पे एग्ज़ाम नहीं ली जा सकती तो उस सेंटर की सभी बच्चों को नवंबर में शिफ्ट कर दिया जाएगा। और नवंबर में शिफ्ट करने का मतलब है कि उनकी फ़ीस भी नवंबर में शिफ्ट हो जाएगी और उनकी एग्जामेशन भी नवंबर में शिफ्ट हो जाएगी। तो कुल मिला के जो बच्चे opt out scheme चूज करते हैं उनका तो फीस और काउंट जो अटेम्प्ट है वो नवंबर में शिफ्ट हो जाएगा। और जो स्टूडेंट नॉट आउट ये जो opt out scheme चूज नहीं करते, यानी मई ट्वेंटी की एग्ज़ाम जुलाई अगस्त में देने वाले हैं, ऐसे स्टूडेंट्स की दो सिचुएशन होगी कि जिन सेंटर पे एग्ज़ाम हो जाएगी उन सेंटर की के स्टूडेंट्स की फ़ीस भी काउंट भी मान ली जाएगी और एग्जाम्पशन भी काउंट भी मान लिया जाएगा। और जिन सेंटर्स पे एग्ज़ाम नहीं हो पाएगी कोविड की वजह से, उन सेंटर्स का के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी फ़ीस को भी शिफ्ट कर दिया जाएगा और उनके एग्जाम्पशन को भी शिफ्ट कर दिया जाएगा। और ये जो विंडो आएगी सेवनटीन से, इस विंडो में उनको वन टाइम चांस मिलेगा कि किन बच्चों ने जो ये opt out scheme चूज कर दी है उन opt out scheme वाले बच्चों को दोबारा रिवर्सल की पोजीशन नहीं मिलेगी। इसलिए ये जो स्कीम है ये दोनों बच्चों को, दोनों तरीके के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए बनाई हुई है। अब क्वेश्चन उठता है कि हमें opt out scheme ये opt out scheme चूज करनी चाहिए कि नहीं चूज करनी चाहिए। तो ऐसे केसेज में मेरा ओपिनियन ये है कि जिन स्टूडेंट्स की एग्जम्पशन आई हुई है ऑलरेडी, तो उन एग्जम्पशन वाले स्टूडेंट्स का जो लास्ट मान लीजिए एग्जम्पशन एक ही एग्जम्पशन बची हुई है स्पेशली, ऐसे बच्चों को ये देखना चाहिए कि हमारी क्या जो प्रिपरेशन है वो स्ट्रॉन्ग है क्या। अगर स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन है तो उनको ये स्कीम चूज नहीं करनी चाहिए और एग्ज़ाम जुलाई में दे देनी चाहिए। लेकिन जिन बच्चों की एग्जाम्पशन बची हुई है और वो वीक हैं, यानी अभी तक उन्होंने तैयारी नहीं हो पाई है और लग रहा है कि मतलब उस एग्ज़ाम तक जुलाई अगस्त तक तैयारी नहीं हो पाएगी, प्रिपरेशन नहीं हो पाएगी, तो ऐसे स्टूडेंट्स को opt out scheme चूज करनी चाहिए, यानी उनको ये अटैम्प्ट नवंबर में शिफ्ट करा लेना चाहिए। लेकिन जिन स्टूडेंट्स के एग्जाम्पशन नहीं है, ऐसे स्टूडेंट्स से मेरी को मेरी ये एडवाइस है कि वो एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं कराएं, उनको एग्ज़ाम देनी चाहिए, क्योंकि वैसे भी एक अटेम्प्ट है, उनका ज़्यादा ज़्यादा काहे का लॉस हो रहा है, फ़ीस का लॉस हो रहा है। तो एक फ़ीस कोई बहुत ज़्यादा मेजर अमाउंट नहीं होती है, तो ऐसे केसेज में उनको जुलाई के एग्ज़ाम देना चाहिए। जुलाई अगस्त में जो एग्ज़ाम हो रही है वो भी प्रिपेयर होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है उसमें पास हो जाए। और मान लीजिए वो चाहते हैं कि नवंबर के एग्ज़ाम दे, तो क्योंकि जब नवंबर के एग्ज़ाम के फॉर्म आएंगे उस समय नवंबर एग्ज़ाम का फॉर्म भी भर सकता है, तो यानी वो स्टूडेंट दोनों एग्ज़ाम का बेनिफिट उठा सकते हैं, तो वो जुलाई का भी उठा सकते हैं और नवंबर का भी उठा सकते हैं। तो ऐसे केसेज में मेरा स्टूडेंट से एडवाइस है कि जहाँ पे एग्जाम्पशन का चक्कर नहीं है तो उन स्टूडेंट्स को तो एग्ज़ाम देनी चाहिए, उसको पोस्टपोन नहीं कराना चाहिए, क्योंकि जहाँ तक लग रहा है कि साहब ये कोविड में या कोरोना की पोजीशन वर्स्ट हो रही है तो ऐसे केस में हम जाएंगे कि नहीं जाएंगे, तो कोई बात नहीं है। <coughs> जहाँ पे भी कोरोना का ज़्यादा प्रॉब्लम है तो वहाँ ICAI कह ही रही है कि ज़्यादा पोजीशन ख़राब हुई तो हम एग्ज़ाम उस सेंटर की नहीं लेंगे और उस सेंटर के एग्ज़ाम को पोस्टपोन मान लिया जाएगा, नवंबर के लिए शिफ्ट मान लिया जाएगा, तो वैसे भी ऑटोमेटिक वो opt out scheme हो जाएगी। तो आप लोगों को थोड़ा सा सोच समझ के ये डिसीजन लेना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि जल्दीबाजी में अपना एक अटैम्प्ट अननेसेसरी ख़राब हो जाए, क्योंकि जो बच्चा इस जुलाई अगस्त वाले अटैम्प्ट को देगा उसके बाद नवंबर अटैम्प्ट तो अवेलेबल है ही है, यानी उसको दो चांसेस मिल जाएंगे, उसको नुकसान नहीं है। बस जिनके एग्जाम्पशन है उनका थोड़ा एग्जाम्पशन का लॉस हो सकता है, तो वो थोड़ा ध्यान रखने की चीज़ है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखने की ये नहीं कि एग्जाम्पशन सभी बच्चों की जाएगी, जो मई में अपियर हो गया इसका मतलब है कि एक एग्जाम्पशन का अटैम्प्ट काउंट मान लिया जाएगा और आगे उसको अगर मान लो तीन अटैम्प्ट तक एग्जाम्पशन मिलती है, उसमें दो अटैम्प्ट पूरे हो चुके हैं, एग्जाम्पशन ले चुका है, थर्ड अटैम्प्ट है तो इसका मतलब उसकी एग्जाम्पशन पूरी मान ली जाएगी। या मान लो फर्स्ट टाइम एग्जाम्पशन अवेल करना उसको, तो ऐसे केस में एक अटैम्प्ट को एग्जाम्पशन में मान लिया जाएगा, आगे दो अटैम्प्ट और मिलेगी। लेकिन जिस स्टूडेंट ने opt out scheme चूज कर लिया है तो ऐसे को आगे तीनों के तीनों एग्जाम्पशन अवेलेबल रह जाएगी। तो ये चीज़ ध्यान रखते हुए आप लोगों को ये करना है और बहुत सोच समझ के आपको डिसीजन लेना है। आपको समझदार हो तो आप आराम से डिसीजन लो, और जिनकी ना ये जो जुलाई अगस्त के एग्जाम देने वाले हैं वो ढंग से स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन करो। Thank you.